नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक इन चार राशियों पर धन लुटाएंगे महादेव, कहीं वो राशि आपकी तो नहीं। दोस्तों, हम कई सारे देवी देवताओं की पूजा पाठ करते हैं, लेकिन उन सभी देवताओं में से भगवान भोलेनाथ की महिमा अपरंपार है। जी हाँ, शिव अनादि हैं, उनका न कोई आरंभ है और न कोई अंत है। वह स्वयंभू हैं, उनका न तो जन्म हुआ और न ही कभी उनकी मृत्यु संभव है। वह सृष्टि के विनाशक भी हैं और वह महादेव भी हैं, वह रुद्र भी हैं और शांत चेहरे वाले बाबा भोलेनाथ भी हैं। और इसी के साथ उनकी क्रोध की ज्वाला से कोई भी बच नहीं सकता, तो वहीं उन्हें प्रसन्न करना भी अन्य देवी देवताओं में से कहीं ज़्यादा आसान है। जी हाँ, भगवान भोलेनाथ ने समय समय पर अपने विभिन्न स्वरूपों के दर्शन हमें दिए हैं। भगवान शिव के भक्तों को ना ही मृत्यु का भय रहता है और ना रोग का और ना शोक का। शिव तत्व उनके मन को भक्ति और शक्ति का समर्थ देते हैं। बता दें कि शिव तत्व का जाप महामृत्युंजय मंत्र के जरिए या ओम नमः शिवाय के जरिए किया जाता है। इस मंत्र के जाप से भगवान शिव, भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा मिलती है। शास्त्रों के शास्त्रों में इस मंत्र को कई कष्टों का निवारण बताया गया है। दोस्तों, यह मंत्र है ओम नमः शिवाय। दोस्तों, भगवान शिव का वाहन वृषभ यानी कि बैल है और यह हमेशा भगवान शिव के साथ साथ रहता है। वृषभ धर्म का प्रतीक है। महादेव इस चार पैर वाले जानवर की सवारी करते हैं, जो हमें यह सीख देता है कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष इनकी कृपा से ही मिलती है। इस तरह शिव स्वरूप हमें बताता है कि उनका रूप विराट और अनंत है और उनमें ही सारी सृष्टि समाई हुई है। शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि भगवान शिव की कृपा जिस व्यक्ति पर हो जाती है उसकी किस्मत रातों रात चमक जाती है। इसी संदर्भ में दोस्तों बता दें कि आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक कुछ विशेष राशि वालों की भी किस्मत चमकाने वाले हैं। और दोस्तों, उनके जीवन के सभी कष्ट और समस्याएं महादेव स्वयं दूर कर देते हैं। इसी संबंध में हम आपको बताने जा रहे हैं कि काफ़ी समय के बाद आज रात एक ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि आज महादेव का सबसे पवित्र और शुभ दिन यानी कि महाशिवरात्रि का पावन पर्व मनाया जा रहा है। इसलिए आज कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं, जिसके कारण महादेव आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक कुछ विशेष राशियों की किस्मत चमकाने वाले हैं, अब धन का खजाना लुटाने वाले हैं। महादेव की कृपा से इन राशि वालों के लिए यह महादुर्लभ शुभ संयोग बहुत ही शुभ रहने वाला है, जिसके प्रभाव से कुछ राशि वालों की किस्मत अब चमकने वाली है। जी हाँ, अब इन राशि वालों की किस्मत आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक महादेव स्वयं चमकाने वाले हैं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं उन राशि वालों के नाम जिनके ऊपर अब भगवान महादेव आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक स्वयं इन्हें मालामाल करने वाले हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर ये भाग्यशाली राशियाँ कौन सी है। सबसे ज़्यादा भाग्यशाली राशियाँ दोस्तों चार राशियों पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसने वाली है। जी हाँ, चार राशियों का अब भगवान भोलेनाथ अपार धन खजाना आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक के लिए लुटाने वाले हैं। तो दोस्तों इस लिस्ट में सबसे पहला जो नाम आता है, सबसे पहली जो राशि वो है मकर राशि। मकर राशि के आपको बता दें कि आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक अब महादेव आपके ऊपर धन खजाना लुटाने वाले हैं। जी हाँ, विशेष उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। धन, इनकम, मान सम्मान में वृद्धि, अनेक जगहों से धन का लाभ होगा। रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे। बिजनेस व्यापार में दुगना धन लाभ होगा। विदेशी कंपनी से लाभ होगा। बड़ी नौकरी लग सकती है और आपको जमीन प्रॉपर्टी में लाभ हो सकता है। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। लोन के रूप में महत्वपूर्ण कामयाबी प्राप्त होगी। सफलताएँ कदम चूमेंगी। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। बड़े और छोटे लोगों के साथ आपके संबंध बेहतर होंगे। माता पिता के साथ संबंध मधुर होंगे। भगवान भोलेनाथ की कृपा से आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक अब आपको धन से मालामाल होने से कोई नहीं रोक सकता। यहाँ तक कि आपको कई सुनहरे मौके मिलेंगे। अविवाहित जातकों के लिए नए रिश्ते आएंगे, नए बिजनेस व्यापार का विस्तार कर पाएंगे। अब अगली यानी जो दूसरी जो राशि है दोस्तों बता दे वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि के जातकों अब आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक महादेव अपार धन खजाना लुटाने वाले हैं। अब आपकी सोई हुई किस्मत चमकेगी, भाग्य आपका सातवें आसमान पर रहेगा। बता दें कि अब दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की महादेव की कृपा से करेंगे। महादेव की कृपा से आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक अब आपका भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। नई जॉब लगेगी, बिजनेस व्यापार में रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, लॉटरी सट्टा से लाभ होगा। साथ ही साझेदारी में किए गए बिजनेस व्यापार में अपार धन लाभ की प्राप्ति होगी। स्टूडेंट है तो सफलता कदम चूमेगी और शिक्षा प्राप्ति के लिए अच्छे संस्था में दाखिला ले पाएंगे। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, उत्तम स्वास्थ्य का लाभ ले पाएंगे। दोस्तों बता दें कि अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बताना चाहेंगे कि अब आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। महादेव की विशेष कृपा आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक रहेगी। अब आपको धन से मालामाल होने से कोई नहीं रोक सकता। बता दें कि बड़े कंपनियों से आपको ऑफर आएंगे जॉब के लिए, आपके बड़े भाई बहनों को सहयोग प्राप्त होगा। अविवाहित जातकों के लिए नए रिश्ते आएंगे, शादी विवाह के बंधन में बनते नजर आएंगे। सिंगलपन का महसूस अब नहीं होगा। जीवन साथी से संतान प्राप्ति के रूप में और उनके साथ अच्छे रिश्ते संबंध मधुर होंगे। प्रेम संबंध में खुशियां आएंगी, हर कार्यों में सफलता मिलेगी। प्रत्येक कार्यों में अब आपके कदम चूमेगी सफलता। हर कार्य क्षेत्र में आपको महादेव की कृपा से अपार सफलता प्राप्त होगी। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है दोस्तों बता दे वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि के जातकों अब आपकी किस्मत दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अनेक जगहों से धन का लाभ होगा, विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। अनेक जगहों से बड़े ऑफर आ सकते हैं। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, राजनीतिक क्षेत्र से जुड़ाव लगाव बना के रखेंगे, रिश्तेदारों का सहयोग प्राप्त होगा। अब आपके अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे। बता दें कि महादेव की कृपा आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक आपके ऊपर रहेगी।
बता दें कि समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, विदेश की यात्राएं करेंगे, विदेशी कंपनी से लाभ होगा और कई महत्वपूर्ण आपको कामयाबी प्राप्त होगी। बता दें कि अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे, नए गाड़ी वाहन की खरीदारी, जमीन प्रॉपर्टी और नए घर भवन का निर्माण करेंगे। दोस्तों, इन चार राशियों के ऊपर भगवान भोलेनाथ की अपार कृपा दृष्टि बने रहेगी। आज रात से पूरे इक्यावन वर्षों तक महादेव की कृपा से इनका भाग्य अब सातवें आसमान पर रहेगा। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखें हर हर महादेव। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।